मध्य प्रदेश में कांग्रेस पार्टी के द्वारा 144 सीटों पर अपने प्रत्याशी उतार दिए हैं और जिले के छह विधानसभा सीटों पर प्रत्याशी घोषित हो चुके हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं नवनिर्वाचित कांग्रेस पार्टी के जिलाध्यक्ष। उनसे हम पूछेंगे कि किन मुद्दों को लेकर वो जनता के बीच जा रहे हैं और ये छह विधानसभा की सीटों पर जो प्रत्याशी उतरे हुए हैं उनके साथ वह किस तरह से ये कार्य करेंगे। जी, स्वागत है आपका।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद पहले तो आप लोगों को। और जो आपने ये पूछा कि किस मुद्दों को लेके जाएंगे, तो महंगाई, भ्रष्टाचार, भाजपा के द्वारा जो यहाँ कुशासन है उसके विरोध में जाएंगे। 18 साल में इनको कोई याद नहीं आया और अब लाडली लक्ष्मी बाई दो माह से चला रहे। इससे हम लोग सभी को अवगत कराएंगे कि जी जाल साल की सरकार है, इसमें फंसने से कुछ रखा नहीं और अपनी आदरणीय कमलनाथ जी की सरकार बनाएं।
144 सीटें घोषित हुई हैं और साथ में आप छतरपुर जिले की छह विधानसभा सीटों पर भी कांग्रेस के प्रत्याशी तय हो चुके हैं। अब किन मुद्दों को लेकर आप जनता के बीच जाएंगे?
सभी जगह के अलग अलग मुद्दे हैं और हमारी कांग्रेस पार्टी जीतेगी। सभी विधायक ऐसे प्रत्याशी आदरणीय शीर्ष नेतृत्व ने दिए, वो सभी सम्मानीय हैं और हमारे क्षेत्र के लायक हैं। सभी प्रत्याशी हमारे जीत करके आएंगे। और मुद्दा तो बहुत सारे हैं। कांग्रेस की एक लहर है, आदरणीय कमलनाथ जी की सरकार बनना बनना तय है। हमारे तीनों वर्तमान विधायक हैं, जिन लोगों ने दो करोड़ निधि एक साल में मिलती थी, उनने विकास कार्य किए अपनी अपनी विधानसभा में, वो तो ठीक है। हरप्रसाद जी भी 1100 वोटों से पिछला चुनाव हारे थे, वो भी निश्चित है कि इस बार जनता उनको आशीर्वाद देगी। हमारे रामसिया भारती भी उपचुनाव लड़ चुकी, वो भी बहुत अच्छे मत मिल, मिले थे, पचास हज़ार के आसपास वोट मिले थे। थोड़े पंद्रह हज़ार वोटों से शासन के कुशासन के कारण हार गई थी। ऐसा नहीं है कि वो कमज़ोर प्रत्याशी है। आदरणीय हमारे चरण सिंह भी बिजावर से लड़ रहे हैं, यादव बाहुल क्षेत्र है, इसलिए हमें सभी जगह छः की छः विधानसभा हमारे कांग्रेस के खाते में जाएंगी, ऐसा मेरा विश्वास है।
जैसे कि आज छह विधानसभा की सीटों पर प्रत्याशी घोषित हुए हैं, कई लोग प्रत्याशी के रूप में अपना ये चेहरा चाहते थे कि हम मैदान में उतरें, लेकिन उनको टिकट नहीं मिली है। उन्हें मनाने का पार्टी किस प्रकार से प्रयास करेगी और क्या कहेंगे आप?
भाई, अपना जो कांग्रेसी परिवार है, टिकट मांगना सबका हक है, लेकिन ना मिलना कोई बड़ी बात नहीं है। शीर्ष नेतृत्व का जो आशीर्वाद जिसको मिला वही हमारा प्रत्याशी है, और जो लोग नाराज़ होंगे उनको हम लोग मनाने की कोशिश करेंगे। हमारा शीर्ष नेतृत्व से भी अधिकृत लोग आएंगे, वरिष्ठ और वो मनाने का काम करेंगे, हम लोग भी कोशिश करेंगे। उसमें नाराज़ होने की कोई आवश्यकता नहीं है। संघर्ष अभी तक किया, धन्यवाद के पात्र हैं सभी। अब मेरे ख्याल से किसी को विरोध नहीं करना चाहिए। पार्टी का हित अगर चाहिए, कांग्रेस की सरकार अगर बनाना है, आदरणीय कमलनाथ जी को मुख्यमंत्री बनाना है, तो निश्चित कांग्रेस का साथ दें। सभी से यही मेरा निवेदन है और मैं निवेदन करूंगा, जो कोई इस्तीफा भी देगा कांग्रेस से, मैं स्वीकार नहीं करने वाला, उनको मनाने के बाद फिर देखेंगे।
लेकिन जो बागी होंगे,
जी, चुनाव पीरियड में जो कोई अगर पार्टी के खिलाफ जाता है उस पर विचार किया जाएगा। अभी कोई जल्दबाजी में इस्तीफा स्वीकार किसी का ना किया जाएगा।
नहीं नहीं, जो बागी हो रहे हैं, बागी हो जाएंगे या हो रहे हैं, उनको किस प्रकार से आप क्या करेंगे उसको?
हमारी कांग्रेस पार्टी से ऐसी कोई स्थिति नहीं है कि कोई बागी होगा, ना मुझे दिख रहा है। सब आदरणीय समझदार हैं और सरकार बनने जा रही है। इस मौका को कौन चूकेगा, कौन छोड़ेगा भाई? ऐसा नहीं है कहीं, ना कहीं हमारे ज़िले में स्थिति है, ना कोई बागी होगा, ना कांग्रेस से हट के कोई चुनाव लड़ेगा। अंत में सभी लोग कांग्रेस का काम करेंगे, यह तय है।
जैसे कि प्रत्येक पोलिंग बूथ पर किस प्रकार से चुनाव लड़ेंगे आप?
हमारे पोलिंग बूथ पर एजेंट हैं, पोलिंग बूथ के जो एजेंट हैं और बीएलओ हम और ने बनाए कांग्रेस पार्टी ने। इस बार कांग्रेस पार्टी संगठन की दम पर चुनाव लड़ रही है भाई साहब। संगठन बहुत मजबूत किया आदरणीय कमलनाथ जी प्रदेश अध्यक्ष जी ने। हमारे यहाँ सिर्फ ब्लॉक अध्यक्ष बनाए जाते थे, अब उनने मंडलम अध्यक्ष बनाए, एक ब्लॉक में मंडलम अध्यक्ष बनाए अलग अलग, मंडलम के नीचे सेक्टर अध्यक्ष भी बनाए, फिर बीएलओ भी, बूथ लेवल के कार्यकर्ता भी बनाए। मतलब हमारा संगठन इतना मजबूत है कि वही चुनाव लड़ेगा और उन्हीं की दम पर हम सरकार बनाएंगे। और हम लोग साथ में खड़े हैं, सभी लोग वरिष्ठ हैं हमारे, वो आदरणीय सभी शीर्ष नेतृत्व और हमारे बीएलओ से लगा के शीर्ष नेतृत्व तक संगठन इतना मजबूत है कि हमारी सरकार बनना तय है।
जैसे कि कांग्रेस पार्टी के द्वारा कहा जा रहा है कि नारी सम्मान के रूप में पंद्रह सौ रुपये और सिलेंडर के पाँच सौ रुपये, इसका क्या प्रभाव पड़ेगा?
इसका मेरे ख्याल से बहुत प्रभाव पड़ेगा। आदरणीय जो हमारे कमलनाथ जी पूर्व मुख्यमंत्री आदरणीय प्रदेश के अध्यक्ष हमारे हैं, उनका जो वचन पत्र है वो बहुत सच्चे हैं, जो कहते हैं वो करते हैं। पिछली बार उन्होंने कर्ज माफ़ी की बात करी थी, इसलिए उन्होंने 10 मिनट में दस्तखत किए और बहत्तर हज़ार लोगों की कर्ज माफ़ भी हुआ। उसमें तीन श्रेणी में लिया गया था, एक पचास हज़ार तक, एक एक लाख, एक दो लाख की श्रेणी में। तीन लिस्ट बनी, उसमें से पंद्रह नाम इसके लिए, पंद्रह इसके और पंद्रह इसके, पंद्रह पंद्रह नाम, जिसका किसी का एक लाख चौरासी हज़ार तक भी माफ़ हुआ, पचास हज़ार तक माफ़ हुआ, किसी का एक लाख तक माफ़ हुआ, इस प्रकार से माफ़ कर रहे थे। इसी प्रकार से इस बार आदरणीय कमलनाथ जी के जो वचन पत्र में है वो नारी सम्मान के रूप में पंद्रह सौ रुपये, बोला देने के लिए। और 18 साल से जब तक महिलाएं अपनी जितनी एज तक की हैं उतने तक पंद्रह सौ रुपये मिलेंगे, पाँच सौ में सभी को सिलेंडर मिलेगा और कर्ज माफ, बिल माफ और अभी जो आगे पाँच हॉर्स पावर तक का फ्री मोटर चलेंगे। बारह घंटा लाइट जो आठ घंटा चलती थी वो जो सिंचाई के लिए दी जाती थी, आठ घंटा लाइट वो बारह घंटा दी जाएगी, पुराने केस वापस होंगे। ऐसी सारी व्यवस्थाएं जो उनने वचन पत्र में लिखी लिखी हैं, ग्यारह योजनाएं, वो बिल्कुल निश्चित है, वो तय है। कमलनाथ जी के ऊपर इतना भरोसा है, यानी मध्य प्रदेश को और आम नागरिक, सभी जनता, युवा, सभी को इतना भरोसा है कि जो कुछ उनने कहा वो होना तय है। इसलिए सभी का रुझान ही काम कमलनाथ के प्रति है। सरकार तो बनेगी, जी तय है। धन्यवाद।
तो, तो अभी हमारे साथ मौजूद थे महाप्रसाद जी, जो कि नवनिर्वाचित कांग्रेस पार्टी के जिलाध्यक्ष हैं। इन्होंने बताया कि जो मध्य प्रदेश में चुनाव लड़ने जा रही है कांग्रेस पार्टी, वो इन मुद्दों को लेकर लड़ने जा रही है और साथ में शिवराज सरकार पर भी निशाना साधा हुआ है। पेपर टाइम के लिए विनोद मिश्रा की रिपोर्ट।